आज आप लोग पढ़ेंगे class 7 math का exercise 10b का 8 questions से आगे के questions इससे पहले बाले पाट में आप लोगों ने question 7 तक पुरा पढ़ाई complete किया था अगर आप लोग चैनल परना है चैनल को subscribe करिए वीडियो को like करिए और ज्यादा ज्यादा share करिए ताकि सभी लोग आसानी से प्रहाई कर सका तो देखिए इसमें question 8 दिया हुआ है या दि चतुर भुज के अंतर कोर A, B, C और D इस परकार हों की इनलके अनुपात A, B दिया देखिए 1 का अनुपात 2, B अनुपास C बराबर दिया 2 अनुपात 3, C अनुपास D बराबर दिया 3 अनुपात 4 तो परते कोन का मान गयाद किजिए देखिए इसमें कह रहा है कोनों में अनुपात दे दिया है तो जब ध्यान से देखते हैं इसमें देखिए एक का कितना हुआ है एक तो बी का दो ध्यान दिजिए का यहां देखिए बी सी बी का यहां दो हुआ था तो B का देखिए 2 है, C का 3 है यहां देखिए C का 3 है, D का 4 है मतलब इस परनूनीपाथ को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं पहरे एक बार लिखते हैं चुक्स कोड A अनुआथ पर B बराबर दिया है A का अनुपाथ दो कोड B अनुपाथ कोड C बराबर दिया 2 अनुपाद 3 कोड C अनुपाद कोड कोड D बराबर दिया 3 अनुपाद 4 यहाँ पर अनुपाद ऐसे देने का मतलब है A का अनुपाद 1, B का 2, C का 3, D का 4 इस अनुपाद को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं लिखेंगे अता कोड A अनुपाद, कोड B अनुपाद, कोड C अनुपाद, कोड D बराबर हम लोग इसको लिख सकते हैं 1 अनुपाद 2 अनुपाद 3 अनुपाद 4 ऐसे हम लोग सब जब सब अनुपाद को ये कमे मिला देते हैं तो इसका मतलब हुगा देखिए A, B, C, D में कितने का अनुपात है एक, दो, तीन, चार का और जब ऐसे अनुपात दिया तो हम लोग मान सकते हैं कोड़ों को कैसे लिखेंगे माना चतुर्भुज का एक कोड़ बराबर, हम लोग एक कोड़ को देखिए मानेंगे क्या एक है, एक यक्स हम लोग चर के साथ मानते हैं, एक यक्स मतलब यक्स लिखेंगे एक कोड़ हमने माना, दूसरा कोड़ को क्या मानेंगे, दूसरा कोड़ बराबर दो एक्स हमने बताया था, अनुपात में जब दिया होगा तो चर के साथ मानेंगे एक ही चर के साथ, तीसरा कोड़ बराबर लिखेंगे तीन एक्स चौथा कोड बराबर लिखेंगे चार एक्स दखिए हमने क्या किया अनुपात को जब एक दो तीन चार में लिखा तो एक एक्स, दो एक्स, तीन एक्स, चार एक्स में मान लेंगे चारो कोड़ों को अब हम लोग जानते हैं लिखेंगे चू की चतुरभूज के चतुरभूज के चारों कोडों का योगफल 306 होता है यह हम लोग जानते हैं चतुरभूज के चारों कोडों का योगफल 307 चारों कोड हमने मन लिया तो हम लोग ऐसे लिख सकते हैं अब हम लोग क्या करेंगे हल करते हैं यह जोड़ेंगे 4X, 3X, 7X, 7, 2, 9X और 9 और 1 यह हो जागा 10X बराबर 306 हं हमको X का मान निकालना है 10 इधर गुड़ा में इधर करेंगे तो भाग में होगा 306 हंस बटा में 10 देखिए 10 से 10 कांसील हो गया 36 X का मान आया 36 हंस अब देखिए जो X का मान 36 आया तो मतलब एक कोड़ को हमने X माना था तो लिखेंगे यहाँ इसलिए एक कोड़ बराबर 36 यह अंसर हो जागा दूसरा कोड़ हमने माना था 2 X दूसरा कोड़ था 2 X तो क्या करेंगे 2 गुरा X का मान देखिए आया 36 तो 36 जब यहाँ रखेंगे गुरा कर लेंगे तो 72 अंसर हो जागा दूसरा इसी तरह से तीसरा कोड़ देखिए तीसरा कोड़ हमने माना था 3 X तो 3 गुरा में X का मान रख देंगे 3 गुरा में X का मान आया 36 तो 36 जब रखेंगे गुरा करेंगे तो हो जागा 108 अंसर यह हो गया फिर देखिए चोथा कोड़ है 4 X तो X का मान रख दें 36 तो 4 गुरा में 36 जब करेंगे 144 अंस यह अंसर होगा तो देखिए एक कोड़ हो गया 36 दूसरा 72 तीसरा 184 144 अंस तो इस तरह से कोश्चन को सॉल्ब कर लेना है अब हम लोग इस एक्सरसाइज 10 B का लास्ट कोश्चन कोश्चन नमबर 9 को देखते हैं यह आपर कोश्चन नमबर 9 दिया एक सम्दिवाव तिर्भूज ABC का सिर्स कोड़ 45 अंसर तिर्भूज की भूजा AB और AC के मध्ध बिंदु करम से MRN बिंदु MRN को मिलाई यह इस परकार बने चतुरभूज BMN के अंता कोड़ BMN तथा कोड़ CNM कायोग ग्याद कीजिए इनका अलग-अलग मान भी ग्याद कीजिए तो पहले इसको पढ़के हम लोग फिकर बनाते हैं कह रहा है सम्दिवाव तिर्भूज ABC तो हम लोग बनाते हैं यहाँ एक सम्दिवाव तिर्भूज ABC देखिए सम्दिवाव का है मतलब इसमें दो भूजा आएं बराबर हैं ये और ये दोनों भूजा बराबर हैं इसको याद रखेंगे तिर्भूज की भूजा ABC के मध्य बिंदू करम से मोना या नहां देखिए दिया है ABC के मध्य बिंदू मालने जी इसका मध्य बिंदू ये इसका मध्य बिंदू ये है तो कौन है M और N इसको M लिखते हैं इसको N इसको मिला देते हैं अब देखिए बिंदूं M और N को मिलाईए हमने मिला दिया इस परकार बने चतुरभूज BMNC देखिए यहाँ चतुरभूज बन गया एक B, M, N, C यह चतुरभूज बन गया है कि अन्ता कोड B, M, N तथा कोड C, N, N देखिए B, M, N, B, M, N मतलब यह कोण को कहा है तथा कोड C, N, N C, N, N मतलब यह कोण का योग ग्याद किजिए इन्ही दोनों का जोड बताना है योग मतलब जोड दोनों को जोड के कितना होगा और यह भी बताना है इनका अलग-अलग मान भी ग्याद किजिए इनका अलग-अलग भी मान बताना है कितना होगा इसका मान, कितना होगा इसका और दोनों को जोड़ के भी बताना तो कैसे बताएंगे इसी को देखते है और कारा ABC का सीर्ष कोड सीर्ष कोड इसको काते है इसका मान दे दिया है 40 अंस अब ध्यान दिजिए क्या करते हैं ये 40 अंस दे दिया है और ये देखिए सम्दिवाव तिर्भूज आया तो ये कोण और ये कोण दोनों बराबर होंगे तो हम लोग यहाँ सपले इन दोनों कोणों को निकालते हैं लिखेंगे चुंकि तिर्भूज ABC1 सम्दिवाव तिर्भूज है जिसमे AB बराबर AC है ये AB बराबर AC है क्योंकि सम्दिवी बाव जिसमें दो भूजा बराबर हो हमने दो भूजा बराबर लिख लिया इस तिर्भूज में AB बराबर AC है इसलिए ये कौन B बराबर होंगे कौन B बराबर कौन C इसलिए कौन B बराबर कौन C देखिए जब सम्दिवाद तिर भूज होगा तो जब आप लोग जानते हैं तिर भूज में दो भूजाएं बराबर हो तो उनके सामने के कौन B बराबर होते हैं इस भूजाग सामने का कौन ये इस भूजाग सामने का कौन ये दोनों कौन भी बराबर इसलिए हमने लिखा कौन B बराबर कौन C अब देखिए हम लोग क्या करते हैं इस B और C का पहले मान निकाला हमको ये मान निकालना तो अभी B और C का मान निकालते हैं हम लोग जानते हैं तिर्भूज में लिखेंगे तिर्भूज ABC में तिर्भूज ABC में तीनों कोणों का योगफल 180 होता है आप लोग जानते हैं तो आही लिखेंगे कोण A प्लस कोण B प्लस कोण C बराबर होता है कितना 180 तिर्भूज के तीनों कोणों का योगफल 180 होता है प्लस कोड B बराबर देखिए कोड C है तो हम लोग B के जगा पर क्या लिख सकते हैं कोड B के जगा पर कोड C लिख सकते हैं क्योंकि B बराबर C और प्लस कोड C बराबर 180 हल करते हैं 40 को उधर कर लेते हैं और कोड C को जोड़ेंगे तो 2 कोड C होगा एक कोर सी एक कोर सी जोड़ेंगे तो दो कोर सी बराबर 180 परले सा 40 इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा अब दो कोर सी बराबर 180 में 40 को जब घटाएंगे तो 180 में 40 को घटाएंगे तो 140 होगा दो इधर गुड़ाम इधर करेंगे तो भाग होगा तो code C का माना जाएगा 140 बटा 2 भाग करेंगे तो 70 अंस हो जाएगा देखिए code C का माना जाएगा 70 अंस अब हम लोग लिख सकते हैं code C बराबर 70 अंस है तथा code B बराबर 70 अंस क्यों कि देखिए B और C बराबर है तो जब C का मान सत्तर आया तो B का भी मान सत्तर होगे आप ध्यान दिजिए ये हो गया सत्तर अंस ये भी हो गया सत्तर अंस अब क्या करना है निकालना ही ये दोनों कोर तो कैसे निकालेंगे तो आप लोग ध्यान दिजिए जब भी अगर दो समांतर रेखाएं होंगी दो समांतर रेखाएं हो और उनको एक रेखा ऐसे काट रहा हो मतलब एक तीरियक रेखा काट रहा है इसको तीरियक रेखा काते हैं तो देखिए क्या होते हैं ये इसको काते हैं अंतर कुण यहाँ और यहाँ के जो कूण बनेंगे उसको कहते हैं अंता कूण और अंता कूणों का योगफल होता है 180C इसको आप लोग याद रखेंगे तो देखिए इस तिर्भूज में क्या है यह मध्य बिन्दु को जब मिलाएंगे मध्य बिन्दु को कहाँ एम और यहन दोनों मध्य बींदु है तो मध्य बींदु को जब मिलाते हैं तो यह रेखा और यह रेखा दोनों समांतर होती है इस तरह से देखिए और उसको देखिए यह रेखा काट रही है यह से तिरिछा में जैसे हमने काटा तो दुखिए ये रखा काट रही है तो मतलब ये कोड़ और ये कोड़ दोनों को जोड़ने पर कितना होगा 118 लिखेंगे हम लोग यहां कैसे दखिए लिखेंगे चुंक यन समानतर हो आप लिखेंगे इसलिए कोड़ ये और प्लस कोड़ ये बराबर होंगे एक सवस्सी इसलिए लिखेंगे कोड़ B प्लस ये कोड़ का नाम लिखेंगे B M N यहाँ देखी ये दिया भी या नाम इसका B M N तो इस कोड़ का नाम लिखेंगे कोड B प्लस कोड B M N बराबर होगा एक सवस्सी आगे यहाँ कारण लिखेंगे अंतह कोड यहां लिख लगता है क्यों ये एक सवस्सी हुआ तो यह और यह दोनों समांतर रखाओं के दखिए दो समांतर रखाओं के बीच में जो कौण है ऐसे इसको का तेątकड और दोनों का जोड़ होता एक सवस् सी तो आई दोनों का जोड एक 180 अब देखिए ये कोड B का मान हम लोग 70 निकाले हैं तो यहां रख सकते हैं 70 तो 70 पलस कोड B M N बराबर 180 तो कोड B M N बराबर भेज लेंगे तो कोड B M N बराबर निकल जाएगा 180 माइनस 70 होगा घटाएंगे 70 जब उसमेश तो 110 यानिक देखिए इसका मान आगेए 110 यही पूछा था तो एक ये अंसर हो गया फिर देखिए इसी तरह से इसको पूछेगा इसको पूछ रहा है कितना होगा तो ये भी देखिए ऐसे भी है ऐसे एक रेखा काट रहा है ये दोनों रहा है समानते हो तो ये और ये कोणों का योगफल 180 होगा मतलब इसको जोड़ने पर 180 होगा तो हम लोग इसी तरह से लिख सकते हैं ऐसे पूरा नहीं स्वालब करेंगे तो ऐसे लिख सकते हैं इसी परकार जब दोनों ये कही जैसा होता है तो एक लिख के एक इसी परकार लिख के लिख देते हैं कोड म एन सी बराबर कोड देखिए सी याने अम नाम दिया सी याने अम कोड सी एन एम बराबर 110 ये अंसर होगा देखिए दोनों का अलग अलग मान पुछा था और योग गयात किजिए दोनों का योग भी तो हम लिखेंगे तथा दोनों का योग पुछा तो योग कर लेते हैं कोड B M N प्लस कोड C N M बराबर देखिए कोड B M N प्लस कोड़ C M N बराबर क्या लिखेंगे दोनों का योग फल कितना होगा 110 ये भी आया है 110 ये भी आया है तो लिखेंगे 110 अंस प्लस 110 जोड़ेंगे तो 220 ये अंसर हो जाएगा तो दोनों का योग हो गया 220 इसमें योग पूछा था और अलग-अलग मान 110 110 होगा तो इस तरह स्कोस कर लेना है तो आज ये exercise 10 का भी complete हुआ अगले पाट में आप लोग 10 का C और उसका इंट्रोडक्शन देखेंगे तो आज के लिए बस इतना है